Hello friends, welcome to Ars Study Point channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में बात करेंगे, यानी कि ST आयोग के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग क्या है, इसका स्थापना कब और कैसे हुआ, इसका परिचय क्या है, इसका संरचना क्या है और इसमें जो सदस्य होते हैं उनकी योग्यता क्या है। और साथ ही इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर ST आयोग के पास कौन-कौन सी शक्तियां होती हैं और इसका कार्य क्या है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके आने वाले सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए आप सभी हमारे साथ शुरू से लेकर के अंत तक जुड़े रहे ताकि आपका कोई भी पॉइंट मिस ना हो पाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ST और एससी आयोग के बारे में थोड़ा सा बेसिक आपको बता देते हैं, उसके बाद से हम ST आयोग के बारे में पूरे विस्तार से चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम भारत शासन अधिनियम 1935 में किया गया था। और साथ ही फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि आर्टिकल 17 में अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत के उन्मूलन का वर्णन किया गया है। और आर्टिकल 342 में राष्ट्रपति को शक्ति दी गई है कि वह किसी राज्य के राज्यपाल से विचार करके यानी परामर्श करके किसी क्षेत्र विशेष के समुदाय को अनुसूचित जनजाति की सूची में डाल सकता है। और आर्टिकल 338 क में अनुसूचित जनजातियों के संरक्षण हेतु संवैधानिक आयोग के गठन का भी प्रावधान है। साथ ही फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि सर्वप्रथम 1978 में सरकार के आदेश के द्वारा अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लिए एक गैर वैधानिक आयोग का गठन हुआ और उसके बाद 1987 में सरकार ने आयोग के कार्य को विस्तृत किया तथा आयोग का नाम बदल करके राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति आयोग कर दिया। और उसके बाद फिर पैंसठवें संविधान संशोधन 1990 में हुआ। इसके द्वारा आयोग को एक संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया, परंतु अभी तक यह आयोग अनुसूचित जाति तथा जनजाति के लिए संयुक्त रूप से कार्य करता था। लेकिन जब नवासीवां संविधान संशोधन 2003 में किया गया तो उस टाइम इस, इस संशोधन के द्वारा इस संयुक्त आयोग का विभाजन दो भागों में कर दिया गया, अनुसूचित जातियों के लिए अनुसूचित जाति आयोग तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया। और साथ ही फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि जब 1978 में संयुक्त रूप से ST एससी आयोग था तो उस टाइम उसके प्रथम अध्यक्ष थे श्री भोला पासवान शास्त्री जी। और चलिए फ्रेंड्स, अब हम ST आयोग और एससी आयोग के बारे में चर्चा करेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ST आयोग के बारे में पूरे विस्तार से चर्चा करेंगे और अगले वीडियो में हम एससी आयोग के बारे में चर्चा करेंगे। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ST आयोग को अंग्रेजी में National Commission for Schedule Tribe कहा जाता है, यानी कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। और एससी आयोग को अंग्रेजी में National Commission for Schedule Caste कहा जाता है, यानी कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ST आयोग के बारे में चर्चा करते हैं।
तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं इसका स्थापना कब हुआ। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि संविधान के भाग 16 के अनुच्छेद 338 क के अंतर्गत इस आयोग की स्थापना की गई है, अतः यह एक संवैधानिक निकाय है। पैंसठवें संविधान संशोधन 1990 द्वारा इसे संवैधानिक दर्जा प्राप्त है और नवासीवें संविधान संशोधन 2003 के अंतर्गत 19 फरवरी 2004 को स्वतंत्र निकाय के रूप में ST आयोग अस्तित्व में आया। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसके संरचना के बारे में आपको बताते हैं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि ST आयोग में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य होते हैं, यानी कि इसमें टोटल पांच सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य। और साथ ही फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा इन पांचों सदस्यों की नियुक्ति यानी कि अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और तीन अन्य सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और इनका कार्यकाल होता है तीन साल का, यानी अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और तीन सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। और साथ ही फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि इनके सेवा भत्ते भी राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। और ये भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि ये जो अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और तीन सदस्य होते हैं ये पुनर्नियुक्ति के लिए पात्र होते हैं, लेकिन इन्हें दो बार से अधिक नियुक्त नहीं किया जा सकता है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम आपको इनकी योग्यताएं के बारे में बताते हैं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि जो अध्यक्ष होते हैं, ST आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं, ये अनुसूचित जनजाति का सदस्य होना चाहिए और साथ ही प्रसिद्ध सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता भी होना चाहिए। और जो उपाध्यक्ष तथा सदस्य होते हैं वो कम से कम दो सदस्य अनुसूचित जनजाति से संबंधित होने चाहिए। और साथ ही फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि ये जो तीन सदस्य होते हैं इनमें से कम से कम एक महिला सदस्य आवश्यक है, यानी कि उपाध्यक्ष के पद पे महिला या फिर पुरुष कोई भी नियुक्त किए जा सकते हैं, लेकिन सदस्य में कम से कम एक महिला होना आवश्यक है। और फ्रेंड्स ये जो उपाध्यक्ष तथा सदस्य होते हैं इनमें से कम से कम दो सदस्य अनुसूचित जनजाति से संबंधित होने चाहिए। और साथ ही फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि जो ST आयोग के सदस्य होते हैं उनमें अध्यक्ष को कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है और उपाध्यक्ष को केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है। और जो इसके तीन सदस्य होते हैं उन्हें भारत सरकार के सचिव के भारत सरकार के सचिव का दर्जा प्राप्त होता है। और फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि जो ST आयोग है इसका मुख्यालय दिल्ली है, लेकिन इसका छह अन्य क्षेत्रीय कार्यालय भी है। पहला है भोपाल है, दूसरा भुवनेश्वर, तीसरा रायपुर, चौथा रांची, पांचवा जयपुर और छठा शिलोंग। यानी फ्रेंड्स आप ध्यान रखिएगा कि इसका मेन मुख्यालय दिल्ली में है और इसके छह अन्य क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं, वो हैं भोपाल, भुवनेश्वर, रायपुर, रांची, जयपुर, शिलोंग। चलिए फ्रेंड्स अब हम ST आयोग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता देते हैं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि ST आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं हर्ष चौहान। ये छठवें अध्यक्ष हैं ST आयोग के। और ST आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे कुंवर सिंह टेकाम। ST आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष थी उर्मिला सिंह और इस अध्यक्ष ST आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे श्री तापिर गाओ। और साथ ही फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि रामेश्वर औराग ST आयोग के दो बार अध्यक्ष रह चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम आपको इनकी शक्तियां के बारे में बताते हैं, यानी ST आयोग के पास कौन सी शक्तियां होती हैं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि ST आयोग को सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम आपको बताते हैं ST आयोग के कार्य। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, अनुसूचित जनजातियों के संरक्षण से संबंधित विषयों की जांच तथा निगरानी करना, जनजातियों के कल्याण के संबंध में परामर्श सरकार और राष्ट्रपति को देना, अनुसूचित जनजातियों के अधिकारों के हनन से संबंधित किसी विशेष शिकायतों की जांच करना, नई जनजातियों को अनुच्छेद 342 के अंतर्गत शामिल करने के लिए राष्ट्रपति को सलाह देना, अनुसूचित जनजातियों के विकास के लिए कार्यरत रहना इस आयोग यानी कि ST आयोग का मुख्य कार्य है। फ्रेंड्स ये सभी रहे ST आयोग के कार्य। चलिए फ्रेंड्स अब हम आपको बताते हैं इसके रिपोर्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि जो ST आयोग होता है उसके द्वारा अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति तथा किसी राज्य से संबंधित राज्यपाल को भेजी जाती है और फिर राष्ट्रपति या फिर राज्यपाल द्वारा रिपोर्ट को संसद या विधानमंडल में रखा जाता है और रिपोर्ट में दी गई सलाह केवल सलाहकारी प्रकृति की होती है, अतः इन्हें मानने के लिए संसद या विधानमंडल बाध्य नहीं है। केवल सलाह न मानने का कारण संसद या विधानमंडल के द्वारा बताना होता है। और साथ ही फ्रेंड्स एक बात ध्यान रखिएगा कि जो ये ST आयोग है, एक संसदीय समिति के हालिया रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग यानी कि ST आयोग यानी कि National Commission for Scheduled Tribe पिछले चार वर्षों से निष्क्रिय है तथा उसके द्वारा इन चार वर्षों में संसद यानी कि पार्लियामेंट के समक्ष एक भी रिपोर्ट प्रस्तुत नहीं की गई है। Thank you दोस्तों, आज का हमारा वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हमने आपको ST आयोग के बारे में पूरे विस्तार से बताया है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और फ्रेंड्स अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा आई बटन दोनों पर दिया गया है, आप जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।